Hello 8th class students, a very good morning to all of you उमीद कर देयां कि तो अधी नैस्ती जडी प्रेपरेशन है, बहुत ही वदिया चाल रही है So अज अथमी क्लास साइंस ता जड़ा क्वेज नमबर 4 है So ओधी डिसकुशन आपा करन जा रहे हैं So ये जड़ा क्वेज है मैं उपन कर लेया है You can fill the district, your student ID And first question जड़ा है That is Mohan ने वेख्या की पानी दी सफाई लई पानी दी पानी वाली टैंक की विच कोई रसाइन मलाया जा रहा है ये रसाइन केड़ा हुएगा Mohan saw that a chemical substance is being mixed in water for purpose of cleaning What this chemical can be? Bleaching powder, रसाइनिक खाद, detergent जयान लेट उन बेटा जी ये वेच्च सानु पता है की जड़ा bleaching powder है So ओ पानी दी cleaning दा कम करता है So ओ दे वेच्च जड़ा क्लोरीन है So ओ जड़े हान पानी दे वेच्च जर्म्स वगरा हान जयान उननों डिसनफेक्ट करके बक्टीरिया जनों केल कर देंदा है जदे नाल सा ड़ड़ा पानी है वो साफ हो जड़ा है So option जड़ी first option है That is the right answer Second question Ravi एवे के हरान सी की उसते पिता जी ने कार विच पत्रोल डीजल दी था ते कोई गैस परवाई है ए गैस केडी है Ravi got surprised to see that his father has filled a gas in his car instead of petrol or diesel Which gas was that? हुन बेटा जी, options are CNG, compressed natural gas, LPG, liquidfied petroleum gas, hydrogen जा nitrogen हुन this is very easy one So सानु पता है की जड़ा इदा राइट अंसर है That is the CNG ज़नु अपा compressed natural gas we कहने हा So ए जड़ी gas है ए एकते cost effective है as compared to petrol or diesel जड़ी है ए दी जड़ी कीमत काट है दूसरा एदी जड़ी की खासियत है की ए जड़ी है ए अप्रोक्सिमेटली 50% जड़ी काट carbon dioxide release करती है So जड़े नाल की है की साटा air जड़ा pollution काट होएगा So that's why CNG is more better as compared to gasoline, petrol or diesel So दिल्ली वगेरा जड़ी हैं बड़े बड़े शहर हैं उनना दे विच जड़ी है CNG दी facility आ गई है So मीद कर दे हां की जल्दी पंजाब दे विच भी है बहुत सारे शहरां दे विच लांच हो जाएगी So third question Which is non-renewable source of energy उर्जादा नान वे उन जोग स्रोत केड़ा है So non-renewable source वाले energy केड़े केड़े हैं जना नू द्वारा जड़ा है अपा नहीं पैदा कर सकते So इना दे विच जड़ा राइट अंसर है That is the fossil fuels जड़े विच कोल and petroleum आ जन्दे हन की ए जड़े हन इना नू बनान दे लई बहुत जड़ा जड़ा टाइम है Approximately billions or millions of years लग जन्दे हन So इनान में जोग जड़े हन स्रोत हन So fourth option is the right one Question number four केड़े रसायन दी वर्तो पानी शुद करन ले किती जन्दी है Which chemical is used to purify water? Again जड़े राइट अंसर है That is chlorine Chlorine जड़े है So it is the effective used for purification of water तुसी देख्या होना की करा दे वेच जड़े आपा Filter लगाए हुए हन So ओना दे वेच आपा कुछ chlorine white color दियां Balls आदिया हन So आपा पाद दे सी So ओनाल की है कि ये जड़ी chlorine है ये जड़ी है Germs नू, parasites नू, bacteria नू जड़ा है वो किल कार दिन्दी है ते साथ ड़ेडा पानी है वो साफ हो जन्दा है So third option is the right one Question number 5 ताजमेल वर्गियां मारतां दे संगमरमल दे खोर दा मुख कारण की है So असी देख्या है कि जड़ा ताजमेल जड़ीयां हो बहुत सारीयां जड़ा दे विच वाइट मार्बर लग गया होया है So ओ holy holy crude हो रहीयां पीलियां पैरियां उतो बाद काला पत्थर होना शुरू हो जन्दा है So ए इतना क्यों हो रहा है तजाबी वर्खा acid rain करके second option करादा कूडा करकर house garbage कार खान्या दी गंदगी यहां फिर chloro-fluorocarbon पैटाजी यह दा जड़ा राइट अंसर है देट इस ड्यू तो acid rain देवेच sulfuric nitric acid वर्गे जड़े हन तजाबी मात्रा होना देवेच जैदा हुंदी है कि वह जड़े सड़े तजाब हन जड़ों जड़ा सड़ा marble है marble बेसिकली की है calcium carbonate दा बनेया है कि वह जड़ा सड़ा acid है वह react करके वह एक gypsum दी तरह जड़ा है एक layer form mineral बन जनदा है जड़ा एक काले रंगदा हुंदा है ठीक है ना वह एक black crust जड़ी है जमनी शुरू हो जान दी है पत्थर खोर के खोर रहा है जड़ा main कारण की है that is acid rain जड़े वेच सड़ा जड़ा sulfuric acid है H2SO4 HNO3 Nitric acid दी जड़ी मत्रा है बहुत जड़ा हुंदी है So first option is the right one Sixth question Global warming दे नतिजे वजों heat लिखयां विचों केड़े प्रवाब देखनों मिल दे हन Which of the following are the consequences of global warming So आज जड़ा है आजकाल एक काफी global warming दे उते International level दे उते Discussions हो रही है कि किस तरह इना नो रोकिया जा सकता है Recent उसी एक news भी पड़ी सी कि Canada दे Antarctic जड़े शैर दे वेच जड़ा temperature है Approximately 49 degree पाया गया Which is very very high एक बहुत ही ठंड़े लाग के दे वेच भी हुन ता आप मान जड़े हन वदन लाग पए हन So जहा क्यों हो रहा है So consequences की हन इदे की की परवाब देखनों मिल रहे हन Increase in sea water level बिलकुल सही पानी दा पदर होली होली जड़ा है वद रहा है So जड़े नाल की है साड़े हडा दे आंदा खत्रा बहुत जड़ा वाद जन्दा है So melting of ice of hilltops ओ की है की carbon dioxide दी वाद मात्रा दे नाल जड़ी बरफ है ओ पिगल रही है ठीक है ना So ice melt कर रही है Increase in temperature गर्मी वाद रही है All of these So all these are the consequences of global warming की global warming दे पर बावदे नाले सारे effect सानू Holy holy नजर आ रहे है Seventh question अधियापक ने जमात विच पड़ाँ दे हैं दस्या की हवा गैस दा मिश्रन है की तुसी दा सक दे हो केड़ी कैस आइतन दे उनसार इस मिश्रन दा 21% हुंदी है Teacher told the student in class Air is a mixture of gases Yes, अनुपता है की जड़ी साड़ी हवा है वो बहुत सारी हैं गैसाना मिश्रन है और इन आदे विच्चों असी दसना है की एक्की परसंट वॉलियूम केड़ी गैस दा है Oxygen, Nitrogen, Carbon Dioxide के Carbon Monoxide So very easy one So right answer is oxygen की Oxygen जड़ी है हवा आदे विच्च एककी परसंट है यह तो अनुपता ही है Easy one Nitrogen लगपाग 78% है Carbon Dioxide 0.005% And Carbon Monoxide एक बहुत ही काट गैस है Less than 0.005% So right answer is oxygen Eighth question पानी नुपीन जोग कि में बनाया जा सकता है So hope we can make potable water So अनुपता है की जड़ा पानी है उनुपाँ फिल्टर करके जड़ियां उदे चाह शुदियां हन उनुपार कट सकते हां By boiling उबालन दे नाल भी जड़े हन उदे वेच्च बक्टीरिया हन जड़े हन एक temperature तो बाद मर जड़े हन chlorination also kills germs So all these options are correct की जड़े नाल अपाँ पानी नुप जड़ा है पीन जोग बना सकते हां Ninth question इना विच्चों परदूशन दी केड़ी किसम जैदा हद तक आगरा दे ताजमेल नुपर वावत कर रही है The type of pollution which is likely to affect ताजमेल in आगरा to a greater extent is Water pollution, Air pollution, Soil pollution ते Sound pollution उन बेटा जी जड़ा जड़ा राइट अंसर है That is due to air pollution Acid rain जड़ी है किस तरह पैदा हुंदी है कि साड़ी जड़ी हवा है जड़ी है जहरीलिया गैसिज हनो दे विच्चे जड़े आप हां फैक्टरियां तो pollution है जहां सी हैं Compressed जड़ीयां साड़ीयां कलोरो फ्लोरो कार्बन हन सो हवा देवे चुत्ते Sulfur dioxide, Nitron dioxide जड़ीयां गैसिज हन जड़ों बारिश हुंदी है ते गैसिज जड़ीयां हन पानी नाल मिलके जड़ा हन Sulfuric acid ते Nitric acid बना दियां हन ते जड़ों ओ पानी जड़ा है Acid rain जड़ी है Marble दे उत्ते पैंदी है Marble जड़ा है जड़ों घुरू हो जड़ा है ताजमेल जड़ा है उत्य अफेक्ट पैर्या है इस दू तो the air pollution Second option जड़ी है That is the right answer Last question तज़ाबी वर्खा दे बारे इनना विचो केड़ा कथन सही है So which of the following statement is correct about acid rain तज़ाबी वर्खा ओ वर्खा है जिस विच परदूशित हवा दियां गैसा sulfur dioxide ते nitrogen oxide तो बने तज़ाब मजूद हन दे हन So acid rain is that rain which contains small amount of acid gases like sulfur dioxide and nitrogen oxide present in polluted air तज़ाबी वर्खा also damages a lot of crop बिलकुल सही acid present in acid rain wrecked with carbonate present in marble and limestone of a statue building or monument and crowed it slowly So all of these So सारे ही जड़े तथ हन बिलकुल सही हन So right answer is option number 4 So I hope कि तो अन जड़े आज़े यह answer हन समझ आगे होनगे Let us see कि तो अड़े किनने जड़े सही हनदे हन Till then good bye All right